हरिओम। कैसे हो पितृदोष का निवारण? मृतक का विधिवत अंतिम संस्कार व श्राद्ध न करने से, पितरों का अपमान करने से, पीपल आदि देव वृक्ष को काटने या कटवाने से, किसी निर्दोष जानवर को सताने आदि से पितृदोष होता है। इससे पारिवारिक कलह, अशांति और विघ्न बाधाएं आती है। इन उपायों को करने से आप पितृदोष का निवारण कर सकते हैं। देवी भागवत में आता है कि भगवान नारायण नारद जी से कहते हैं, जो स्वधा देवी की उपासना न करके श्राद्ध करता है, उसके श्राद्ध और तर्पण सफल नहीं होते। तो श्राद्ध के दिनों में शांति से बैठकर पितृदोष निवृत्ति के लिए स्वधा देवी को प्रार्थना करे और इस मंत्र का जप करे। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं स्वधा देव्यै स्वाहा। पितृपक्ष में एक लोटे में पानी, थोड़ा सा गंगा जल व गाय का दूध लेके उसमें फूल, तुलसी के पत्ते तथा काले तिल डालकर दोपहर के समय मन ही मन भगवान नाम उच्चारण करके पितरों के कल्याण का चिंतन करते हुए पीपल के पेड़ में चढ़ाए। श्राद्ध पक्ष के दिनों में शाम के समय दक्षिण दिशा की ओर तिल के तेल का अथवा गाय के घी का दीपक जलाए। थोड़ी देर शांत बैठकर गुरु मंत्र या इष्ट मंत्र का जप करे और उसका पुण्यफल पितरों को अर्पण करे। त्रिकाल संध्या में गौ चंदन धूप बत्ती जलाकर अथवा गौ गोबर के कंडों पर गूगल का धूप करके ध्यान जप करे। बीच बीच में बूंद बूंद घी डालते रहे। आरती के समय कपूर जलाए। इससे घर का वातावरण शुद्ध रहता है और पितृदोष का शमन होता है। अन्य दिनों में भी इस प्रकार त्रिकाल संध्या करने से घर का वातावरण सात्विक होगा, रोजी रोटी की चिंता नहीं पड़ेगी। ऋषि प्रसाद, सितंबर 2023। हरिओम।